दोस्तों, मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि कैसे आप sewayojan portal मतलब कि rojgar sangam पे कैसे आप registration करेंगे। तो उस वीडियो में आप लोगों का बहुत सारा प्यार मिला और आप लोगों के बहुत सारे कमेंट भी आ रहे थे कि सर हमारा यहाँ पे registration नहीं हो पा रहा है, और कई लोग कह रहे थे registration हो तो गया है पर सर फॉर्म हमारा पूरा फिलअप नहीं हो पा रहा है, जो नौ स्टेप होते हैं वो नौ स्टेप हमारे कंप्लीट नहीं हो पा रहे हैं। तो दोस्तों आप बिल्कुल परेशान मत होइए, इस वीडियो में हम सारे यहाँ पे जो आपकी परेशानियाँ हैं उसको दूर करने वाले हैं। तो मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, स्किप मत करिएगा, नहीं तो आप लोग फिर से कमेंट करेंगे कि सर हमें समझ नहीं आया और हमारा यहाँ पे नहीं हो पा रहा है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। और दोस्तों वीडियो को लास्ट में मैं आप सभी को एक ब्राउज़र के बारे में बताऊँगा जिसके माध्यम से आप बड़े ही आसानी से इस फॉर्म को पूरा फिलअप कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि आखिर आपको करना क्या है। तो सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जैसे ही आप इस वेबसाइट पे आएंगे आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा ऊपर आएंगे आप यहाँ पे, देन आपको यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं। जॉब सीकर का है, आउटसोर्सिंग प्राइवेट जॉब का है, गवर्नमेंट जॉब्स का है, यहाँ पे रोज़गार मेला का है। तो हमें क्या करना है, registration के लिए हमें यहाँ पे हमें पहले पे ही फॉर registration लॉगिन, यहाँ पे देखिए जॉब सीकर के ऊपर लिखा है, यहाँ पे हमें इसी पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम इस पे क्लिक कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, जैसे हमने इस पे क्लिक किया हमारे सामने ये नया पेज खुल के आया है। यहाँ पे देखिए हमारा लॉगिन ऑप्शन आया है कि कैसे आप लॉगिन करेंगे। जिन्होंने पहले से registration कर रखा है उनको कुछ नहीं करना है, बस अपना जो यूज़र आईडी आपने बनाया है वो यूज़र आईडी को आप यहाँ डालेंगे और जो आपने पासवर्ड बनाया था वो पासवर्ड को आप यहाँ डाल के ये जो कैप्चा कोड दिया गया है ये नीचे यहाँ पे हम फिलअप करेंगे। उसके बाद यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे। जैसे हम सबमिट पे क्लिक करेंगे हम अपने डैशबोर्ड पर आ जाएंगे, जो हमारे प्रोफाइल का डैशबोर्ड है वो खुल के आ जाएगा। फिर आगे का प्रोसेस आप कर सकते हैं। अब मैं आपको बता दूँ कि जो registration में कई लोगों को प्रॉब्लम आ रही है वो प्रॉब्लम आखिर है क्या, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले देखिए registration करने के लिए हमें करना क्या पड़ता है, यहाँ पे नीचे आइए, यहाँ पे देखिए जॉब सीकर साइन अप, इस पर हमको क्या करना है, क्लिक कर देना है। तो हम यहाँ पे जॉब सीकर साइन अप इस पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए हमारा साइन अप का यहाँ पे पेज खुल के आया है। हमें करना क्या है, यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम डालना है। यहाँ पे देखिए ज़्यादातर लोग यही गलती कर देते हैं। यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे जो आपका आधार कार्ड में नाम हो वही नाम आपको डालना है, ना कि आप मार्कशीट वाला समझें, क्योंकि देखिए मार्कशीट में भी ज़रूरी है, मगर आपका दोनों नाम सही रहना चाहिए। आधार कार्ड में भी और मार्कशीट में दोनों में सेम मैच करना चाहिए। उसके जो स्पेलिंग्स होते हैं वो एक एक स्पेलिंग आपको यहाँ पे पूरे मैच होनी चाहिए। तो हमें करना क्या है, जो हमारा आधार में नाम हो पूरा नाम यहाँ पे आपको डालना है। फर्स्ट में आपको जो फर्स्ट नाम आपको है यहाँ पे डालना है, मिडल वाला आपको यहाँ डालना है और लास्ट वाला आपको यहाँ पे डालना है। फर्स्ट, लास्ट और मिडल का मतलब ये हुआ कि जैसे आपका नाम अगर मान लीजिए मैं आपको कोई सा भी एक डेमो के तौर पे बता देता हूँ कि देखिए संजीव कुमार पटेल, मान लीजिए आपका नाम ये है, तो पहला आपका संजीव ये फर्स्ट नेम रहेगा और कुमार आपका मिडल नेम रहेगा और यहाँ पर लास्ट नेम में आपका जो पटेल आपने जो भी टाइटल डाला हो, जो आपका हो सरनेम, वो आप डाल दीजिएगा।
और जिनका सिर्फ दो ही नाम है, जैसे कि मान लीजिए उनका नाम है और उसका अपना टाइटल है जो भी वो लिखते हैं, तो वो अपना यहाँ पे फर्स्ट नेम डालेंगे नाम, और यहाँ पे टाइटल जो आपका उनकी जाति हो जो भी लगाते हैं वो आप लास्ट नेम में डालेंगे, मिडिल वाला छोड़ देंगे। देन आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डालना है। देन आपको यहाँ पे अपनी जो ईमेल आईडी है वो डालना है और डेट ऑफ बर्थ आपको डालनी है। देखिए यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ में कई लोग मेंशन कर रहे थे सर हमारा ये 2013 या कुछ बता रहे थे, इसके बाद आ ही नहीं रहा है। ऐसा देखिए कुछ नहीं है, मैं आपको यहाँ पे लाइव दिखा देता हूँ आखिर आपको कैसे करना है और क्या करना है। यहाँ पे देखिए होता क्या है, यहाँ पे देखिए इसमें फॉर्मेट दिया गया है, जो आपका यहाँ पे सन होगा वो सबसे पहले रहेगा और मंथ रहेगा बीच में और जो डेट है वो लास्ट में रहेगा, उल्टा इस तरीके से चलता है इसमें। तो हम क्या करेंगे, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे सन के ऑप्शन पे आप यहाँ क्लिक करेंगे। देन उसके बाद यहाँ पे देखिए स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे, आप नीचे आ गए आप, यहाँ पे आपको देखिए तेरह के बाद यहाँ नीचे नहीं जा रहा है। ये मोबाइल फ़ोन में ये प्रॉब्लम आता है, अगर आप डेस्कटॉप या लैपटॉप पे कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, वो ऑटोमेटिक यहाँ पे सब आ जाता है। आपको करना क्या है, 2013 पे ही क्लिक कर देना है। चलिए हमने यहाँ पे 2013 पे क्लिक किया। उसके बाद फिर से आपको करना क्या है, फिर से उसी पे क्लिक करना है, सन पे ही क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे नीचे करेंगे तो 2013 के नीचे भी आ जा रहा है, कितना भी नीचे आप करेंगे यहाँ पे देखिए आ जा रहा है। फिर यहाँ पे देखिए रुक गया, फिर आप यहाँ पे तीन पे क्लिक करेंगे 2003 पे, और फिर आप यहाँ पे फिर इस पे क्लिक करके फिर से आप नीचे आ सकते हैं। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे उन्नीस सौ पंचानवे हमें हमारा डेट ऑफ बर्थ है, हमने इस पर क्लिक कर दिया। देन आपको यहाँ पे मंथ सेलेक्ट करना है, यहाँ पे मंथ वाले पे क्लिक करके जो भी आपका मंथ हो वो आप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे हमने सेलेक्ट किया मई, फिर आपकी जो डेट हो यहाँ से आप कैलेंडर में से आप सेलेक्ट कर लेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए देखने को मिल रहा है, पहले यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ में सन सबसे पहले है, उसके बाद महीना है, फिर आपकी तारीख है जो भी है। इस तरीके से यहाँ पे इस फॉर्मेट में होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे जेंडर में आप मेल फीमेल जो भी है आप सेलेक्ट कर लेंगे। देन यहाँ पे देखिए यूज़र आईडी में कई लोग सोचते हैं कि सर क्या बनाया है, हमें नहीं समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको सिंपल से बता दूँ, यहाँ यूज़र आईडी में आप अपना मोबाइल नंबर ही डाल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, मोबाइल नंबर ही आप डाल लीजिएगा। अब पासवर्ड में क्या रहेगा, पासवर्ड में आपको थोड़ा सा स्ट्रांग चाहिए होता है। यहाँ पे देखिए आपको सैंपल भी दिखाया है। तो आपको करना क्या, पासवर्ड में क्या है, जैसे आपका कुछ नाम है तो नाम का पहला दो या एक अक्षर जो भी कैपिटल में लेके फिर स्मॉल में लेके, देन आपको एट जी रेट हैश टैग या तो कोई सा भी आपको डाल लेना है, फिर ए वन टू थ्री फोर या तो कुछ भी आप यूनिक सा थोड़ा बनाइए और ऐसा बनाइए कि आपको याद भी रहे, ठीक। वो आपको यहाँ पे डाल के देन आपको यहाँ फिर से कंफर्म पासवर्ड इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे सेम वही वाला जो आपने बनाया था सेम आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है, सेम आपको यहाँ पे भर देना है। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए चेक बॉक्स दिख रहा है, हम इस चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे। फिर चेक बॉक्स में हमने क्लिक कर दिया। उसके बाद यहाँ पे देखिए जो कैप्चा कोड दिया है, ये कैप्चा कोड को हम यहाँ डालेंगे। यहाँ पे देखिए देन उसके बाद यहाँ पे नीचे यहाँ पे रेड कलर में दिख रहा है वेरीफाई आधार नंबर। हमें क्या करना है, हमें इसी पे क्लिक कर देना है।
जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे हमारे सामने एक दूसरा नीचे यहाँ पे कॉलम आएगा, वहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। देन आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है और वहाँ पे जो आपकी ओटीपी आएगी वो डाल के आपको यहाँ पे आपको आगे बढ़ जाना है। तो देखिए दोस्तों, पहला स्टेप ये रहा, इस तरीके से आप करेंगे। मेरे पास अभी कोई नए लोगों का यहाँ पे भरने के लिए कोई डिटेल नहीं है, इसलिए मैं भर के नहीं दिखा पा रहा हूँ। पिछली वीडियो में मैंने बताया है कि किस तरीके से आप भरेंगे, उसमें से आप बिल्कुल देख के आप भर लीजिएगा। इसमें मैं डिटेल से समझा रहा हूँ। जो लोग कमेंट कर रहे थे कि सर हमारा नहीं हो पा रहा है, ये उनके लिए है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको ये सारे स्टेप फॉलो करने हैं। और दोस्तों अगर अभी भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आगे आपको बताते हैं लॉगिन करके। तो देखिए यहाँ पे लॉगिन करने के लिए फिर से हमें वही होम पेज पे आ जाना है। देन आपको यही जॉब सीकर इस पर क्लिक करना है फिर से एक बार। उसके बाद यहाँ पे देखिए लॉगिन पेज हमारे सामने आ चुका है। हमको करना क्या है, जो हमने यूज़र आईडी और पासवर्ड बनाया था वो हमें यहाँ पे इस पे भरना है। तो चलिए हम सारा कुछ भर के आपको दिखाते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पर अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड यहाँ पे डाल लिया है और ये कैप्चा कोड भी डाल लिया है। उसके बाद हम यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, जैसे हमने सबमिट पे क्लिक किया, यहाँ पे देखिए मैं आपको यही दिखाना चाह रहा था, इसलिए मैं करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे कई लोगों का ये भी प्रॉब्लम आ रहा है, बोलते हैं सर हमारा यहाँ पे लॉगिन ही नहीं हो रहा है, वो नीचे देखते ही नहीं कि आखिर लिखा क्या है। यहाँ पे देखिए रेड कलर में यहाँ पे लिखा है you are already log in, please log out to start new session. यहाँ पे देखिए आपका ऑलरेडी लॉगिन रहता है किसी न किसी ब्राउज़र में, इसीलिए आपका नहीं हो पाता है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए सबमिट के नीचे लॉग आउट का ऑप्शन दिख रहा है, हमें इसी पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम इस पे क्लिक कर देते हैं। ये देखिए लॉग आउट हो चुका है। हम फिर से यहाँ पे अपना यूज़र आईडी, पासवर्ड और यहाँ पे कैप्चा कोड डाल के लॉगिन कर लेंगे। अब चलिए हम फिर से डालते हैं अपना। यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे फिर से अपना डाल लिया है यूज़र आईडी और यहाँ पे पासवर्ड और ये कैप्चा कोड। अब फिर से हम यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम सबमिट पे क्लिक कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैंने कोई काट छाट नहीं की, आपके सामने यहाँ पे आपका डैशबोर्ड यहाँ पे खुल के आ गया है, जैसे हमने यहाँ पे डाला। ये देखिए मैंने जिनका कंप्लीट किया था ये उनकी प्रोफाइल है। आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए जब आप पहली बार आएंगे registration करने के बाद तो ये जो नौ ऑप्शन दिख रहे हैं आपको ग्रीन कलर में, ये आपको रेड कलर में दिखेंगे क्योंकि आपका वो पूरा फिलअप नहीं रहेगा। ये पूरा फिलअप हुआ है, इसलिए मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, क्योंकि पिछली वीडियो में जो बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर हमारा व्यक्तिगत वाला ऑप्शन नहीं फिलअप हो पा रहा है, बाकी हो गया है, या तो कोई कह रहा था सर अनुभव वाले में नहीं हो पा रहा है, तो इसीलिए मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि जिसका हमने कंप्लीट किया है किस तरीके से कंप्लीट हुआ है। दोस्तों अगर अभी भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए सबसे पहले आप पहले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपका अगर एक भी यहाँ पे फिलअप नहीं हुआ है तो हम यहाँ पे पहले पे क्लिक करके आपको दिखाते हैं कि क्या-क्या हमने यहाँ पे भरा है।
ये देखिए जैसे हमने इस पर क्लिक किया, यहाँ पे देखिए हमारा यहाँ पे नाम पूछा था सबसे पहला, यहाँ पे हमारा नाम है, उसके बाद मिडिल नेम है, फिर यहाँ पे लास्ट नेम है। देन आपको यहाँ पे देखिए आपका पूरा नाम रहेगा हिंदी में, फिर यहाँ पे आपका जेंडर रहेगा, फिर उसके बाद आपकी वैवाहिक स्थिति रहेगी, क्या है आपकी, अविवाहित है विवाहित है, फिर जन्म तिथि है आपकी। देन उसके बाद आपका यहाँ पे पिताजी का नाम है अंग्रेजी में, फिर उसके बाद पिताजी का नाम हिंदी में रहेगा, फिर यहाँ पे मम्मी का नाम अंग्रेजी में, फिर मम्मी का नाम हिंदी में रहेगा। फिर यहाँ पे देखिए आपका धर्म कौन सा है ये आपको डालना है। देन उसके बाद यहाँ पे देखिए आपका वर्ग कौन सा है, आप एसटी हैं, एससी है, ओबीसी है, जनरल है, जो आप यहाँ पे हो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। आप अगर ओबीसी या तो एसटी एससी जो भी लगा रहे हैं तो उसका प्रमाण पत्र संख्या आप यहाँ पे डालेंगे। देन उसके बाद यहाँ पे देखिए आप शैक्षिक आरक्षण श्रेणी अगर आपके इससे संबंधित हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे, नहीं तो रहने देंगे ऐसे। उसके बाद कार्यालय में आपका जनपद आप सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपका जनपद हो वो आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपके जनपद में जो भी आपके समीप पे आपका कार्यालय है, जो भी आपके नियरेस्ट में है, वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे देखिए हमारा सेलेक्ट है क्षेत्रीय सेवायोजन कार्यालय। उसके बाद यहाँ पे देखिए विशिष्ट पहचान प्रकार, इसमें आप सेलेक्ट करेंगे जो आपके पास हो, आप जैसे ड्राइविंग लाइसेंस है, पैन कार्ड है, जो भी है आपके पास वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। फिर उसका यहाँ पे संख्या आपको नीचे डाल देना है। फिर ये फैमिली आईडी में आपका अगर राशन कार्ड बना हुआ है तो आप डालेंगे, नहीं तो रहने देंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे क्या आप विदेश में काम करने के इच्छुक हैं, चयन करें हाँ या नहीं। उसके बाद आपको अगर इच्छा है अगर विदेश में काम करने का तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। मैं तो यहाँ पे नो किया हूँ क्योंकि हम भारत में ही काम करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पे हमने नो किया है। देन आपको यहाँ पे चूज़ फाइल पे क्लिक करके यहाँ पे आपको कम से कम यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा आपको 20 के बी का एक फ़ोटो आपका साइज़ बना लेना है। उस फ़ोटो को आप यहाँ पे क्लिक करके चूज़ फाइल पे उसके बाद यहाँ पे अपलोड कर देंगे। देन आपको यहाँ पे सुरक्षित पे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे सुरक्षित हो जाएगा। इस तरीके से फॉलो करेंगे जैसा मैंने आपको बताया है, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम होने वाली नहीं है, आपका सारा कुछ यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए संपर्क सूत्र में मैंने क्या डाला है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। हम इस पर क्लिक करेंगे दूसरे पे। यहाँ पे देखिए हमारा क्या है, यहाँ पे हमने क्षेत्र सेलेक्ट किया है ग्रामीण, जो अगर आप ग्रामीण से हैं तो ग्रामीण सेलेक्ट करेंगे, अगर शहरी हैं तो नगरीय सेलेक्ट करेंगे। देन उसके बाद यहाँ पे अपना स्टेट आप सेलेक्ट करेंगे, जिस भी स्टेट से हैं आप, राज्य से हैं, जो भी राज्य से, वो सेलेक्ट करेंगे। फिर जनपद अपना सेलेक्ट करेंगे, फिर तहसील अपनी सेलेक्ट करेंगे, फिर विकास खंड अपना सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर राजस्व ग्राम जो है आप अपना सेलेक्ट करेंगे। देन उसके बाद यहाँ पर देखिए पिन कोड नंबर आपको डालना है, जो आपका पिन कोड संख्या हो। यहाँ पे देखिए कुछ लोग कमेंट ये भी कर रहे थे कि सर हमारा यहाँ पे राजस्व ग्राम में हमारा राजस्व ग्राम नहीं दिख रहा है, पूरा हम यहाँ पे पता अपना सबमिट नहीं कर पा रहे हैं। तो आपको करना क्या है, ये सब जो आपको सेलेक्ट करना है ऊपर से कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे पत्राचार का जो पता है उसमें आपका जो आधार कार्ड में है सेम आपको इसी पे टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए स्थायी पता उपरोक्ता अनुसार, अगर आपका ऊपर का जो पता है वही आपका स्थायी पता भी है तो आपको यहाँ पे हाँ पे क्लिक करके यहाँ सुरक्षित कर देना है, ये आपका सेव हो जाएगा। उसके बाद आपको आगे बढ़ जाना है, यहाँ पे अगला शारीरिक पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं आगे आपको दिखाता हूँ।
ये देखिए शारीरिक में आपको मैं क्लिक करके दिखाता हूँ कि हम क्या भरे हुए हैं और आपको क्या क्या भरना है। आपका यहाँ पे लंबाई आपको सेंटीमीटर में डालना है। उसके बाद आपका जो वज़न है वो कितना है, कितने किलो के हैं आप, उसको यहाँ पे आपको डालना है। फिर आपका ब्लड ग्रुप, अगर आपने जांच कराया हुआ है, आपको पता है आपका ब्लड ग्रुप, तो आप ब्लड ग्रुप डाल दीजिएगा, अच्छा रहेगा। नहीं तो अगर नहीं है तो कोई बात नहीं है। देन आपको यहाँ पे देखिए दृष्टि, मतलब कि जो आपका नेत्र है, जो आपका आँख है, उसकी क्या पोजीशन है, सामान्य है कि कमज़ोर है, जो भी है, तो हम सामान्य पे हम यहाँ पे क्लिक किए हुए हैं, सामान्य कर दीजिएगा। मैं आपको बता दूं कि जो ये स्टार वाले जो जितने भी हैं जिसमें स्टार मार्क लगा हुआ है, उसे भरना मैंडेटरी है, ज़रूरी है, उसके बिना नहीं हो पाएगा, तो उसे आप ज़रूर भरिएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए क्या आप विकलांगजन हैं, अगर आप विकलांग हैं तो हाँ करिएगा, उसकी डिटेल डालिएगा, अगर नहीं है तो नहीं पे क्लिक करके सुरक्षित कर दीजिएगा, आगे बढ़ जाइएगा। उसके बाद यहाँ पे शैक्षिक पे हम क्लिक करेंगे। ये देखिए दोस्तों शैक्षिक योग्यता में यहाँ पे देखिए पहला ऑप्शन आ रहा है कि क्या आप शिक्षित हैं, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है, क्योंकि देखिए आप अगर इस पर registration कर रहे हैं तो शिक्षित तो ज़रूर होंगे, तो आपको हाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी शिक्षा सेलेक्ट करनी है, कौन सा आपको क्या है डालना है। तो जैसे सबसे पहले हाई स्कूल डालना तो मैंडेटरी ही है, तो हाई स्कूल आप डालिएगा। देन उसके बाद उसको आगे यहाँ पे उसकी डिटेल पूरा डालेंगे आप, उसके बाद सेव करेंगे। उसके बाद फिर नई जोड़ने के लिए यहाँ पे नई शैक्षिक योग्यता जोड़ें, इस पर क्लिक करेंगे। देन आपको फिर से जो भी आपने इंटरमीडिएट किया हो, ट्रिपल सी किया हो, उस तरीके से आप डालेंगे। यहाँ पे देखिए ट्रिपल सी वाले मैं आपको बता दूं, कई लोग कमेंट कर रहे थे, यहाँ पे होता क्या है कि जो आपका जो इंग्लिश वाला अक्षर है आपके रोल नंबर में वो नहीं लेता, तो आपको डरना नहीं है, कुछ भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। जो आपके रोल नंबर में जो जितने डिजिट हैं वो आपको सिर्फ डिजिट डालना है, वो स्पेलिंग वाला आपको छोड़ देना है, वो आपको इंग्लिश वाला छोड़ देना है। इस तरीके से आपकी जितने भी शैक्षिक योग्यताएँ हों आप एक एक करके ऐड कर लीजिएगा, उसके बाद सुरक्षित करते जाइएगा। देन उसके बाद आपको आगे बढ़ना है, आपको भाषा ज्ञान वाले पे क्लिक करना है। दोस्तों अगर अभी भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि देखिए हम आप ही लोगों के लिए इतनी मेहनत करते हैं, तो आप लोगों का भी दायित्व बनता है कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। उसके बाद यहाँ पे देखिए भाषा ज्ञान में आपको करना क्या है, यहाँ पे आप भाषा पे सेलेक्ट करेंगे और भाषा में आप सेलेक्ट जैसे करेंगे, यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे ऑप्शन आ गए हैं। आपके यहाँ पे देखिए क्या कौन सी भाषा आप जानते हैं, अंग्रेजी, उड़िया, उर्दू, जो भी कन्नड़ जो भी हो आपका वो आप सेलेक्ट करेंगे। वो बोलना आता है, लिखना आता है, पढ़ना आता है, आप प्रवाह अच्छे से करते हैं, वो आपको सेलेक्ट करना है। ऐसे ऐसे करके जितने भी भाषा, जैसे ज़्यादातर लोग हिंदी इंग्लिश बोलते हैं, मान लीजिए उधर तमिल वाले तमिल बोलते हैं, तो जो भी हो आप वहाँ पर सुरक्षित करेंगे। देखिए हमने यहाँ पर इस तरीके से किया हुआ है। यहाँ पर देखिए हिंदी में बोलना भी आता है, लिखना आता है, पढ़ना आता है, प्रवाह भी है, तो सब में हाँ हाँ हमने किया है। ऐसे करके आप सुरक्षित कर लेंगे। देन आपको यहाँ पे अनुभव वाले पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो आप इस तरीके से यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे देखिए पूछ रहा है क्या आपको कोई कार्य करने का अनुभव है। अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है, अनुभव है, तो आप हाँ करेंगे, नहीं तो नहीं करके आप इसको स्किप कर देंगे। कई लोग सोचते हैं सर हमारा वहाँ पे ग्रीन कलर नहीं आ रहा है, रेड ही है, क्योंकि देखिए वो रेड इसलिए है क्योंकि आपने अनुभव यहाँ पे आपके पास अनुभव नहीं है तो आपका रेड है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। आप आगे बढ़ जाइए और आगे बढ़ते हुए आप यहाँ पे लास्ट तक जाइए, घोषणा पे क्लिक करिए और आपका यहाँ पे पूरा फाइनल सबमिट हो जाएगा। तो अगर आपके पास अनुभव नहीं है तो आप नहीं करके आगे बढ़ जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। जिसके पास अनुभव है तो वो अपना डिटेल यहाँ पे डालेगा, जैसे हमने इनका डाला है। यहाँ पे देखिए ये सारी चीज़ें आपको डालनी पड़ेगी। क्षेत्र कौन सा है अनुभव का वो सेलेक्ट करना है, नियोजन का प्रकार, कंपनी कौन सी थी, आप किस पद पे थे और कार्य क्या करते थे आप, वो विवरण डालना है। कार्य की प्रकृति, सेवा ग्रहण करने की तिथि, मतलब कब आप ज्वाइन किए थे, कब आप त्याग किए थे, वो पूछ रहा है। उसके बाद त्यागने का कारण है, कितना आपको सैलरी मिलती थी। देन आपको ऐसे सारी चीज़ें डाल के यहाँ सुरक्षित पे क्लिक करना है। देखिए हमने इस तरीके से यहाँ पे ऐड किया हुआ है। उसके बाद आप कौशल पे क्लिक करेंगे। ये देखिए जैसे हमने कौशल पे क्लिक किया, यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पूछ रहा है क्या आपने कोई भी व्यावसायिक परीक्षण या तकनीकी कौशल हासिल किया हुआ है, या तो आपने आईटीआई किया है, डिप्लोमा किया है, या तो कोई आपने कौशल विकास का कुछ भी किया है, मतलब जो आपके कौशल संबंधित जो व्यावसायिक प्रशिक्षण है उससे संबंधित आपने कुछ भी किया है तो आप यहाँ भी उसको ऐड कर सकते हैं। तो अगर आपने किया है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और डिटेल अपनी भर के यहाँ पे सबमिट करेंगे। ये देखिए हमने इनका भर के रखा है। उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे, वरीयता पे आप क्लिक करेंगे। ये देखिए दोस्तों वरीयता में क्या पूछ रहा है, क्षेत्र पूछ रहा है, आप कौन से क्षेत्र में नौकरी करने के लिए इच्छुक हैं। यहाँ पे देखिए आपका जो भी काम करने के आप इच्छुक हैं वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे नौकरी की इच्छा, यहाँ पे आप अगर इस समस्त में सभी में करना चाहते हैं तो वो आप समस्त करेंगे, नहीं तो आप किसी पर्टिकुलर पे करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए क्या आप पार्ट टाइम नौकरी में रुचि रखते हैं, अगर हाँ तो हाँ, नहीं तो नहीं पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए वेतन सीमा है कि ज़िले के बाहर नौकरी करने के लिए इच्छुक हैं तो अगर आप हैं तो हाँ, नहीं तो नहीं, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए इच्छित स्थान आपको, तो हमने यहाँ पे अपने देश में करके रखा है। ये सारी चीज़ें भर के यहाँ सुरक्षित पे क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे आप। उसके बाद देखिए सबसे मेन है लास्ट वाला, लास्ट वाला आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे घोषणा पे, यहाँ पे देखिए आपको देखने को मिलेगा जितने भी आपने विवरण सुरक्षित किया हुआ है, यहाँ पे देखिए सब में यहाँ पे टिक लगा रहेगा गुड का, अ, मैं सहमत हूँ। उसके बाद चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप इसको सुरक्षित कर देंगे। तो दोस्तों देखा इस प्रकार से आप कैसे अपने घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ही इसको बड़े ही आसानी से आप भर पाओगे, आपको कोई भी दिक्कत आने वाली नहीं है। मैं उम्मीद करता हूं कि जितने भी डाउट थे आपके वो क्लियर हो गए होंगे। मैंने आप सभी को वीडियो के शुरुआत में ही बताया था कि मैं वीडियो के अंत में आप सभी को एक ब्राउज़र के बारे में बताऊँगा। अगर आप ये सारे स्टेप फॉलो करने के बाद भी नहीं कर पा रहे हैं तो इस ब्राउज़र के माध्यम से आप इसको कर पाएंगे। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आखिर उस ब्राउज़र का नाम क्या है। तो दोस्तों उस ब्राउज़र को डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर पर आ जाना है। जब आप गूगल प्ले स्टोर पर आएंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए सर्च का आइकन दिया है, इस सर्च के आइकन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है डेस्कटॉप ब्राउज़र। ये देखिए, जैसे हमने डेस्कटॉप ब्राउज़र यहाँ पे लिखा, यहाँ नीचे आ गया है डेस्कटॉप ब्राउज़र। यहाँ आप देखिए यही वाला ब्राउज़र है। देखिए मैंने पहले से इंस्टॉल करके रखा है, इसीलिए यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आ रहा है। आप जब पहली बार करोगे तो यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। उसके बाद इसके माध्यम से आप अपने फॉर्म को फिलअप करिएगा। और दोस्तों आप सभी से मैं एक ही रिक्वेस्ट करूँगा कि देखिए सबसे पहले आपको ट्राई करना है अपने फ़ोन के ब्राउज़र से। जो आपके फ़ोन में ब्राउज़र है, जैसे क्रोम ब्राउज़र है या तो आपके फ़ोन में जो ब्राउज़र है, उस ब्राउज़र के माध्यम से आप अपने फॉर्म को भरिए, अपना registration करिए। अगर उससे नहीं हो पा रहा है तभी आप इस पर आइए, क्योंकि देखिए ये सब क्या होते हैं, ये सब थर्ड पार्टी ऐप रहते हैं, लेकिन ये सेफ़ है। फिर भी मेरा दायित्व बनता है आप लोगों को बताना। यहाँ पे मैं इसके बारे में इसलिए बता दे रहा हूँ, तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा, जो मैंने बताया है उससे हो जाएगा। अगर नहीं होगा तब आप इसको ट्राई करिएगा। और दोस्तों आप सभी को कोई और प्रॉब्लम आ रही है या तो आपसे नहीं हो पा रहा है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा, नहीं तो हमारे इंस्टाग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो टेलीग्राम का, आप किसी में भी कमेंट कर सकते हैं हमें डायरेक्ट। अगर आपसे नहीं हो पा रहा है तो मैं कुछ लोगों का खुद से ही यहाँ पे registration कर दूंगा, मगर देखिए हमारे पास टाइम थोड़ा कम रहता है तो सभी लोगों का करना पॉसिबल नहीं है, परंतु मैंने पिछले वीडियो में भी कुछ लोगों का यहाँ पे किया था, आगे भी कुछ लोगों का करता रहूँगा अगर आपसे नहीं हो पा रहा है तो। लेकिन सबसे पहले आप अपने से ट्राई करिएगा। देखिए इससे क्या होता है, जब आप अपने से ट्राई करेंगे तो आपको कुछ सीखने को मिलेगा। आप अपने स्वयं से भरेंगे तो आप कैसे क्या भरना है ये भी सीखेंगे। और ये बहुत लंबा प्रोसेस है तो डॉक्यूमेंट्स वगैरह आप सबको बहुत सारा भेजना पड़ता है, तो आप स्वयं से ही कर पाएँ वही बेहतर रहेगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिएगा, ताकि उन सभी का भी registration sewayojan portal पे हो जाए।